Hello guys, good morning. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत ही बढ़िया होंगे, खुश होंगे और आप सभी अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने वाले हैं जनरल स्टडीज़ का practice set नंबर 24। यहाँ मिलते हैं आपको 20 क्वेश्चन और एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है। आप इन 20 क्वेश्चनों को पीडीएफ में भी डाउनलोड कर पाएंगे, साथ ही आप हमारे Telegram channel से भी इन पीडीएफ को डाउनलोड कर पाएंगे। नीचे दोनों का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो गाइज, ये सभी क्वेश्चन आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो गए, कोई सा भी आप एग्जाम दे के देख लेना। स्टार्ट करते हैं हम अपनी आज की क्लास को। फर्स्ट क्वेश्चन है, कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र का प्रारंभिक नाम क्या था? तो राइट आंसर जायरे नाम था कांगो का। और इसकी कैपिटल क्या है? किंशासा इसकी कैपिटल है, इसको भी आपने याद रखना है। और ये किस महाद्वीप में है? तो ये अफ्रीका महाद्वीप में है। कौन सा महाद्वीप? अफ्रीका महाद्वीप में है कांगो। और अफ्रीका कॉन्टिनेंट क्यों फेमस है? अफ्रीका से कौन सी रेखाएं गुजरती हैं? तो Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और इक्वेटर, ये तीनों रेखाएं, ये एक ऐसा महाद्वीप जिससे पास करती है, इसको आपने याद रखना है। और इंडिया से कौन सी रेखा पास करती है? तो इंडिया से पास करती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, यानी कि कर्क रेखा गुजरती है। और कर्क रेखा भारत के 8 राज्यों से होकर गुजरती है। इसका मैंने ट्रिक बताया था आपको, मित्र पर गमछा झाड़, मित्र पर गमछा झाड़, इसको याद रखना है इस ट्रिक को। मित्र मिजोरम, त्रिपुरा, और वहीं पर से क्या था आपका? पश्चिम बंगाल, र से राजस्थान, ग से गुजरात, म से मध्य प्रदेश और छ से छत्तीसगढ़, झ से झारखंड। इसको आपने याद रखना है। ये 8 राज्य हैं जहां से भारत में कर्क रेखा गुजरती है और ये 23.5 डिग्री से गुजरती है, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, मानव निर्मित प्रथम उपग्रह जो कक्षा में भेजा गया था वो कौन सा था? तो वो था स्पुतनिक फर्स्ट था, इसको भी आपने याद रखना है। और कब भेजा गया? 4 अक्टूबर 1957 को सोवियत यूनियन के द्वारा भेजा गया था, इसको भी आपने याद रखना है। और भारत ने अपना पहला सैटेलाइट कौन सा भेजा था? तो इंडिया ने भेजा था आर्यभट्ट। क्लियर है, आर्यभट्ट इंडिया ने भेजा था। और आर्यभट्ट कौन थे? पुराने गणितज्ञ हमारे भारत के, और इन्होंने जीरो की खोज की थी, इसको भी आपने याद रखना है। और आर्यभट्ट किस डायनेस्टी के समय थे, कंटेम्प्रेरी किस डायनेस्टी के थे? तो वो थे गुप्त डायनेस्टी के समय में। और ये किसके दरबार में थे? चंद्रगुप्त विक्रम आदित्य के, इसको भी आपने याद रखना है। यहाँ से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, नल सरोवर बर्ड सेंचुरी कहाँ स्थित है? तो यह है गुजरात राज्य में, इसको भी आपने याद रखना है। और वहीं गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात में है गिर नेशनल पार्क, इसको भी याद रखेंगे, गिर नेशनल पार्क गुजरात में है। वहीं मरीन नेशनल पार्क गुजरात में है। वंसडा नेशनल पार्क ये भी कहाँ है? गुजरात में। ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर है? तो राइट आंसर मृत सागर यानी कि डेड सी। अब डेड सी कहाँ पड़ेगा? तो जॉर्डन और इजराइल के बीच में, इसको भी आपने याद रखना है। डेड सी गहरे खारे पानी की झील है, क्लियर है। सबसे गहरे खारे पानी की झील कौन सी है? तो वो है डेड सी, इसको भी आपने याद रखना है। वहीं इजराइल की कैपिटल क्या है? तो जेरूसलम, और जॉर्डन की कैपिटल क्या है? अम्मान, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, बास्केटबॉल खेल में कितने खिलाड़ियों से एक टीम बनती है? तो राइट आंसर इसका कितना है? पांच खिलाड़ी खेलते हैं भाई बास्केटबॉल में, इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, भारत के पहले वायसराय कौन थे? तो राइट आंसर पहले वायसराय थे लॉर्ड कैनिंग, इसको आपने याद रखना है। और पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन बने? Warren Hastings. Governor of Bengal भी कौन थे? Warren Hastings. और वहीं पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन बने? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक। इन्होंने क्या काम किया था? इन्होंने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा के अगेंस्ट कानून पारित किया था, इसको भी आपने याद रखना है। और लॉर्ड डलहौजी ने कौन सी नीति चलाई थी? हड़प की नीति यानी कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। रेलवे सेवा किसने शुरू की? लॉर्ड डलहौजी ने। डाक सेवा किसने शुरू की? लॉर्ड डलहौजी ने, इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, सोरा जो बारूद बनाने में काम आता है उसका रासायनिक नाम क्या है? तो राइट आंसर पोटेशियम नाइट्रेट है रासायनिक नाम सोरा यानी कि सॉल्ट पीटर का, इसको भी याद रखना है। और आपको बारूद की बात करें तो बारूद में क्या-क्या चीज़ें यूज की जाती हैं, गन पाउडर में क्या यूज किया जाता है? तो right answer sulphur, sulphur, charcoal और पोटेशियम नाइट्रेट, इसको याद रखना है। यह मिक्सचर्स पूछा जाता है कई बार, सल्फर, चारकोल और पोटेशियम नाइट्रेट गन पाउडर में यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोबाइल का आविष्कार किसने किया था? तो राइट आंसर इसका क्या होगा? मार्टिन कूपर ने मोबाइल का आविष्कार किया। अब कई स्टूडेंट ऐसे होंगे जो लगा देंगे ग्राहम बेल, ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया था, इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन निम्नलिखित में से किसकी टेन्योर में हुआ था? तो राइट आंसर लॉर्ड डफरीन के समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन होता है। और डफरीन का टाइम पीरियड क्या रहा? अठारह सौ चौरासी से लेकर अठारह सौ अट्ठासी तक यह क्या थे? वायसराय थे। इसको भी आपने याद रखना है। और साथ ही गाइस आपको यह भी याद रखना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर अट्ठारह में स्थापना हुई थी। पहले अध्यक्ष कौन रहे? व्योमेश चंद्र बनर्जी पहले अध्यक्ष रहे। और इसकी स्थापना किसने की थी? एलन ऑक्टावियन ह्यूम ने। इसको भी आपने याद रखना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, सिखों की पवित्र पुस्तक कौन सी है? तो राइट आंसर गुरु ग्रंथ साहिब सिखों की पवित्र पुस्तक है। और इसको लिखा किसने है? तो गुरु अर्जुन देव ने। किसने लिखा? अर्जुन देव ने इसको लिखा था और ये सिखों के पांचवें गुरु थे। इनकी हत्या किसने करवा दी थी? जहांगीर ने 1606 में। इसको भी आपने याद रखना है। और स्वर्ण मंदिर का निर्माण भी किसने करवाया था? गुरु अर्जुन देव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, डेसिबल इकाई किसकी है? तो डेसिबल इकाई है भाई ध्वनि तीव्रता की, यानी कि साउंड की यूनिट है डेसिबल। और हम कितने से कितने तक की ध्वनि सुन सकते हैं? तो 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक हम सुन सकते हैं। इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, हंटर आयोग की नियुक्ति की गई। अब हंटर आयोग कब आया था? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद कौन सा आयोग आता है? हंटर आयोग आया था। इसको याद रखना है। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। यह वेरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय जनरल कौन था वहां पे? तो जनरल डायर ने यहाँ पर आम लोगों पर गोलियां चलवा दी थी, निहत्थे लोगों पर गोलियां चलवा दी थी, जिसमें हजारों भारतीय मारे गए थे। तो गाइस यहाँ से और एडिशनल पॉइंट आप क्या याद रखेंगे कि केसरे हिंद की उपाधि गांधी जी ने वापस कर दी थी। यहाँ से केसर, केसरे ए हिंद की उपाधि गांधी जी ने वापस कर दी थी जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। वहीं रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। इसको भी आपने याद रखना है। ये एडिशनल पॉइंट्स आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का एकमात्र देश कौन सा है जहां महिलाओं के लिए सैन्य सेवा अनिवार्य है, यानी कि सेना में भर्ती होना ही पड़ेगा महिलाओं को भी। तो राइट आंसर इजराइल कंट्री है जहां पर महिलाओं को भी सेवा देना अनिवार्य है। इसको भी आपने याद रखना है। और इजरायली कैपिटल क्या है? जेरूसलम, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा जोड़ बेमेल है, यानी कि कौन सा जोड़ मिसमैच्ड है? तो राइट आंसर क्या होगा? घूमर हरियाणा, यानी घूमर नृत्य जो है वो कहाँ का है? लोक नृत्य राजस्थान राज्य का है। और हरियाणा की बात करें तो यहाँ पर झूमर है, इसको भी याद रखना है। और तमाशा महाराष्ट्र का लोक नृत्य है। और एक क्वेश्चन और आता है कि लावणी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो वो भी महाराष्ट्र का। कजरी उत्तर प्रदेश, बाउल पश्चिम बंगाल का, इसको आपने याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत में निम्नलिखित राजवंशों में से किस एक का शासन था? तो राइट आंसर क्या होगा? नंद वंश का शासन था जब सिकंदर उत्तर भारत पर अटैक किया था। और नंद वंश का शासक कौन सा था? वो था धनानंद, इसको भी आपने याद रखना है। और नंद वंश की स्थापना किसने की? महापद्म नंद ने स्थापना की थी। चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना की और चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद की हत्या कर दी थी, इसको भी आपने याद रखना है। वहीं सिकंदर की यदि बात करें तो सिकंदर को विश्व विजेता के नाम से भी जाना जाता है। और सिकंदर की मृत्यु कहाँ होती है? बेबीलोन में, यह भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने प्रथम सफल सत्याग्रह कहाँ आरंभ किया था? तो राइट आंसर चंपारण में गांधी जी ने पहला सत्याग्रह किया था भारत में आने के बाद। और यह कब किया था? 1917 में, इसको भी आपने याद रखना है। वहीं चंपारण से एक क्वेश्चन और आप याद रखेंगे कि नील दर्पण बुक किसने लिखी है? तो दीनबंधु मित्र ने क्या लिखी? नील दर्पण लिखी है दीनबंधु मित्र ने, इसको आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, वह अनुच्छेद कौन सा है, वह आर्टिकल कौन सा है? तो राइट आंसर आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक है समानता का अधिकार, इसको आपने याद रखना है। और यह एक मौलिक अधिकार है। मौलिक अधिकार कहाँ से लिया गया? तो यह लिया गया है अमेरिका से। और यह अधिकार कितने हैं? छह अधिकार हैं मौलिक अधिकार। क्लियर है, इसको भी आपने याद रखना है। और एक क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट आता है कि विधि के समक्ष सभी समान है या कौन से आर्टिकल में है? तो ये है भाई आर्टिकल 14, इसको भी आपने याद रखना है। और वही मौलिक अधिकार से क्वेश्चन और बता दूं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस आर्टिकल को क्या कहा था? सोल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, तो वो आर्टिकल था आर्टिकल 32, इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो शहर की खोज किसने की थी? राइट आंसर राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो शहर की खोज की थी। और ये कब की थी? 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज राखल दास बनर्जी ने इंडस रिवर के किनारे की थी, इसको भी याद रखना है। कौन सी नदी? इंडस नदी यानी कि सिंधु नदी के किनारे की थी। वहीं मोहनजोदड़ो को किस नाम से जाना जाता है? मृतकों के टीले के नाम से भी जाना जाता है, इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, महात्मा गांधी का पहली बार बिहार में आगमन कब हुआ? 1917 में। और 1917 में क्या शुरू होता है? चंपारण आंदोलन, यह भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्तकालीन हिंदू धर्म के दो प्रमुख देवता कौन थे? इसका राइट आंसर क्या होगा? आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, सिख गुरु गुरु अर्जुन देव की हत्या किसने करवाई थी? तो राइट आंसर जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव की हत्या करवा दी थी। और कब करवाई थी? 1606 में। इसको भी आपने याद रखना है। वहीं यदि औरंगजेब की बात करें, जहां पर बहुत सारे कैंडिडेट ने औरंगजेब भी आंसर किया था कमेंट बॉक्स में, तो औरंगजेब ने गुरु तेग बहादुर की हत्या करवाई थी, इसको आपने याद रखना है। और गुरु तेग बहादुर नौवें गुरु थे सिख धर्म के, इसको भी आपने याद रखना है। क्लियर है गाइज? तो ये थे आज के आपके सभी इंपॉर्टेंट जनरल स्टडीज के क्वेश्चन। सो गाइज आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, because practice makes a man perfect. और अपने एग्जाम पर फोकस कीजिए, एग्जाम को क्रैक कीजिए। Best of luck, thank you very much, share and subscribe Next Fame.